हेलो नमस्कार जी, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं कि आप सभी बढ़िया होंगे और स्वस्थ होंगे। तो जी आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कार्बन 14 विधि और कार्बन 12 विधि में क्या अंतर है या आपको बताना है। तो चलिए इस वीडियो में हम इसी के बारे में जानने वाले हैं। तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा ताकि आपको जो क्वेश्चन है वो अच्छे से समझ में आ जाए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए कार्बन 12 विधि और कार्बन 14 विधि में निम्न अंतर है। और सबसे पहले जो हम बात करने वाले हैं वो कार्बन 14 विधि के बारे में करेंगे। तो देखिए तिथि निर्धारण की वैज्ञानिक विधि को ही कार्बन 14 विधि कहा जाता है। तिथि निर्धारण की जो वैज्ञानिक विधि होता है इसे ही कार्बन 14 विधि कहा जाता है। और इस विधि का खोज अमेरिका के प्रख्यात रसायन शास्त्री बी एफ लिम्बी द्वारा सन 1946 ईस्वी में किया गया था। और इस विधि के अनुसार किसी भी पुराने से पुराने या मृत वस्तु की जो तिथि है ना उसको पता लगाया जा सकता है। अब उदाहरण के लिए आप सिंधु घाटी सभ्यता को ले सकते हैं। जब वहाँ पे खुदाई हुई थी तो बहुत सारे पुराने वस्तु मिले थे और साथ ही एक शहर है सिंधु घाटी सभ्यता का मोहनजोदड़ो, वहाँ पर जो है ना बहुत सारे मृत व्यक्ति का जो कंकाल है वो पाया गया था। तो उनका कैसे पता लगाया जा मतलब कि गया कि वो कितने वर्ष पुराने हैं, तो उनका कार्बन डेटिंग किया गया कार्बन 14 विधि के द्वारा, और तब जाके पता लगाया जा सका कि वो कितने वर्ष पुराने वो सामान थे और वो जो कंकाल थे वो। तो आपने कार्बन 14 विधि समझ लिया कि पुराने से पुराने या मृत वस्तु का जो तिथि है ना उनका उम्र एक तरीका से बोल सकते हैं आप, उम्र को पता करना ही कार्बन 14 विधि कहा जाता है। अब बात करते हैं कार्बन 12 विधि के बारे में। तो देखिए तिथि के निर्धारण यानी कि तिथि निर्धारण के वैज्ञानिक विधि को ही कार्बन 14 विधि कहा जाता है। इस विधि के अनुसार किसी भी जीवित वस्तु का तिथि का पता लगाया जा सकता है। और कार्बन जो 12 विधि है ना इसके अनुसार किसी भी जीवित वस्तु का जो है वो उम्र पता लगाया जा सकता है। जबकि कार्बन 14 विधि में मृत वस्तु या पुराने से पुराने वस्तु का तिथि का पता लगाया जा सकता था। और वहीं पे जो कार्बन 12 विधि है इसमें जीवित वस्तु का जो है ना वो उम्र पता लगाया जा सकता है। तो आप ऐसे इसको समझने के लिए, अच्छे से समझने के लिए कार्बन 12 विधि को एक उदाहरण ले सकते हैं जो फनी है कि अगर आप लड़के से उम्र उनका पूछते हैं ना कि आपका उम्र कितना है, तो लड़का जो है वो अपना एकदम एग्जैक्ट रियल उम्र बताता है, रियल एज बताता है कि मेरा एज इतना है। अगर वही आप लड़की से पूछ रहे हैं ना कि भाई मतलब कि तुम्हारा उम्र कितना हो रहा है, तो वो अपना उम्र जो है ना वो 5 से 6 साल कम करके बताती है। तो लड़कियों का कार्बन 12 विधि द्वारा उनका उम्र पता किया जा सकता है। और वैसे आप इस विधि का प्रयोग अपने गर्लफ्रेंड पर मत कीजिएगा या अपने गर्लफ्रेंड से उसका एज मत पूछिएगा, वरना आपका ब्रेकअप होने से कोई नहीं रोक सकता है। तो ये जो उदाहरण मैंने दिया है लड़का और लड़की का, ये समझने के लिए है केवल, इसका उपयोग आप मत कीजिएगा या गलती से भी उम्र मत पूछिएगा, वरना आपका इंसल्टी जो है वो पक्का है। ठीक है, तो इस वीडियो में मैंने कार्बन 14 विधि और कार्बन 12 विधि के बारे में आपको डिटेल से बताया है और ये जो वीडियो है ये बहुत ही अच्छे से आपको समझाया गया है कार्बन 14 और कार्बन 12 विधि के बारे में। तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।